नमस्कार, आप देख रहे हैं news4nation और मैं स्वाति पांडे आपके साथ। राजनीति वो दलदल है जिसमें दल तो मिल जाते हैं लेकिन इन दल के नेताओं के दिल नहीं मिल पाते हैं। bihar में महागठबंधन की सरकार है, सात दल मिलकर सरकार चला रही है, लेकिन इन सारों, सारे दलों के नेताओं की क्या दिल मिले हुए हैं? क्या राजद और जदयू के नेताओं के दिल मिले हुए हैं? दरअसल इन दिनों जिस तरह से मुख्यमंत्री नीतीश कुमार अपनी बयान दे रहे हैं, जिस तरह से सीबीआई और ईडी की छापेमारी चल रही है लालू परिवार के ऊपर और Tejashwi Yadav को समन भेजा जाता है, उनसे सीबीआई जो है वो हाजिर होने को कहती है और इन सारे मुद्दों पर जो है महागठबंधन के तमाम नेता अपनी अपनी तरह से प्रतिक्रिया दे रहे हैं और बीजेपी के खिलाफ अपनी बयान दे रहे हैं। लेकिन मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जिस तरह से अपनी चुप्पी तोड़ते हैं और बयान देते हैं, इससे उनके ऊपर ये सवाल उठता है कि क्या दल मिले हैं लेकिन इन दल के नेताओं के दिल मिल पाए हैं। bihar के CM Nitish Kumar political pitch पर क्या सच में तेजस्वी को प्रमोट करना चाहते हैं? संकट की घड़ी में क्या वे वास्तव में लालू यादव के परिवार के साथ खड़े होंगे? सीबीआई और ईडी की लालू परिवार के खिलाफ कार्रवाई पर जितने मुखर होकर तेजस्वी ने बीजेपी, खासकर केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह का नाम लेकर बयान दिया, उतना मुखर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार क्यों नहीं दिखते? ईडी सीबीआई के एक्शन पर सीएम का तो सीधा जवाब यही है कि जिनके खिलाफ कार्रवाई चल रही है वे उसका जवाब दे रहे हैं। पांच साल पुराना केस तब खुला है जब सूबे में महागठबंधन की सरकार बन गई है। नीतीश पर संदेह इसलिए होता है कि यादवों के साथ वे कभी खड़े नहीं दिखे। भरसक या उन्होंने यादवों की टांग खींचने का काम ही अपने शासनकाल में अधिक काम किया। यादव बिरादरी के लोग भी इस बात को समझते हैं कि नीतीश जो हमेशा यादवों की टांग ही खींचते रहे हैं, यही वजह है कि महागठबंधन की सरकार में यादव अपना नेता नीतीश के मुकाबले Tejashwi Yadav को ही अधिक मानते हैं। bihar के कुछ पत्रकार और कुछ राजनीतिक रणनीतिकार कहते हैं कि यादव बिरादरी की नीतीश कुमार की ओर से उपेक्षा किए जाने की सिलसिलेवार आरोप लगाए हैं। लोगों का कहना है कि नीतीश कुमार ने सदैव यादव जाति के खिलाफ जातीय गोलबंदी की राजनीति की है। इसके बावजूद खराब घड़ी में हरदम यादव ने उनको संजीवनी दी है। 1989 में नीतीश कुमार के बाढ़ लोकसभा क्षेत्र से चुनाव जीतने में सबसे बड़ी भूमिका यादव जाति ने निभाई थी।
उस चुनाव में यादव ने अपनी जाति के नेता रामलखन सिंह यादव को हराकर नीतीश कुमार को विजयी बनाया था। वीरेंद्र यादव और कुछ पत्रकार ये भी बताते हैं कि 1994 में नीतीश कुमार ने यादव के खिलाफ राजनीति की शुरुआत की। यादव के खिलाफ गैर यादव पिछड़ों को अपने साथ गोलबंद किया। इसी ताकत के सहारे बीजेपी के साथ करीब दो दशक तक यादव विरोधी राजनीति करते रहे। लेकिन 2014-2015 में जब नीतीश बेहद कमजोर पड़ गए थे, जीतन राम मांझी जैसे लोग उनके राजनीतिक अस्तित्व के लिए संकट बन गए थे, उस वक्त यादव ही उनके लिए संकट मोचन साबित हुए थे। 2015 में यादव की वोटों की ताकत से सत्ता में वे वापस लौटे, लेकिन 2017 में अपने राजनीतिक लाभ के लिए यादव को छोड़कर भाजपा के साथ चले गए। बीजेपी के साथ जाने का बहाना भी उन्होंने खोज लिया। सीबीआई जांच का ठिकरा Tejashwi Yadav के मत्थे फोड़ दिया। 2022 में जब भाजपा ने उनकी पार्टी को निगल जाने का पूरा इंतजाम कर लिया, तब फिर यादव ने ही उनकी पार्टी को भाजपा का निवाला बनने से बचाया। खराब वक्त में यादव ही नीतीश कुमार के ढाल बनते रहे, लेकिन बेहतर दिन आने के बाद उन्होंने यादव से मुंह मोड़ लेने में कभी कोताही नहीं बरती। इसके विपरीत नीतीश ने जिन पर सबसे अधिक भरोसा किया, उसी ने उनकी गाड़ी को पंचर करने का कोई मौका नहीं छोड़ा। इसके कई उदाहरण हैं। 2014 में जीतन राम मांझी की नीतीश को मुख्यमंत्री बनवाया। मांझी ने उनकी बोलती ही बंद करा दी थी। अपने स्वजातीय आरसीपी सिंह को नीतीश ने राजनीतिक ठेकेदार बनाया। एमपी से लेकर पार्टी का राष्ट्रीय अध्यक्ष तक उन्हें बनवाया, लेकिन उन्होंने नीतीश की सत्ता को भी चौराहे पर नीलाम कर दिया। ताजा उदाहरण उपेंद्र कुशवाहा है। उपेंद्र कुशवाहा की राजनीतिक यात्रा नीतीश की उंगली पकड़कर शुरू हुई थी। राजनीतिक पहचान नीतीश से ही मिली, लेकिन मौका आने पर उन्होंने नीतीश का बाह मोड़ने से परहेज नहीं किया। तो देखिए, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार हर वक्त यादव से अपना मुंह मोड़े हैं, लेकिन हर वक्त यादव जाति के लोग जो है वो मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के संकट मोचक बने हुए हैं। तो एक बार फिर सवाल उठता है कि जब bihar में सीबीआई और ईडी की छापेमारी चल रही है, खासकर bihar के पूर्व मुख्यमंत्री लालू प्रसाद यादव और उनके पूरे परिवार, उनके करीबियों के ऊपर सीबीआई और ईडी का सिकंजा कस रहा है, उस वक्त जब जितने भी महागठबंधन में दल के जो भी नेता हैं वो भाजपा के खिलाफ जो है बयान दे रहे हैं और लालू प्रसाद यादव उनके परिवार के साथ खड़े नजर आ रहे हैं, तो वहीं दूसरी तरफ मुख्यमंत्री नीतीश कुमार बयान देते हैं और कहते हैं कि जिनसे पूछताछ हो रही है, जिनके ऊपर कार्रवाई हो रही है, वही इसका सटीक जवाब दे सकते हैं। तो देखिए किस प्रकार मुख्यमंत्री नीतीश कुमार अपनी चुप्पी तोड़ते हैं। तो सवाल ये उठता है कि महागठबंधन में दल तो मिल गए हैं, लेकिन क्या इन दल के नेताओं के दिल मिल पाए हैं? फिलहाल इस खबर में बस इतना ही। और भी वीडियोस और अपडेट्स के लिए आप देखते रहे news4Nation. धन्यवाद।